तो हाई गाईज वेलकम टू माई चैनल मामा एंड बेबी क्या तो आज मैं आपको वेक्सिनेशन से रिलेटिड कुछ इंपोर्टेंट इंप्रमिशन बताऊंगी कौन से वेक्सिनेशन आपको प्रेगनेंसी के तरण लगाने बहुत जरूरी होते हैं और कौन से वेक्सिनेश एक इंपोर्टेंट प्रोसेस है आपके प्रेगनेंसी में जो कि आपके बच्चे और आपको इंप्रेक्शन से बचाता है तो प्रेगनेंसी में होते है क्या कि आपकी इंप्रेगनेंटी बहुत लोग हो जाती है जैसा कि आपको प्रेगनेंट मूमेन की जो इंप्रेगनें आपको नहीं लगाने, उनमें है रुबेला, MMR and चिकन पॉक्स, तो चिकन पॉक्स, रुबेला, MMR, अगर आपको यह वेक्सिनेशन लगाने तो यह प्रेगनेंसी से पहले लगते हैं, यानि कि जब आप प्लैन करो प्रेगनेंसी किया, तब आपको यह वेक्सिनेशन लगते ह यह आपको प्रेगनेंसी में बिलकुल भी नहीं लगाने इसके बाद प्रेगनेंसी में कौन कौन से वैक्सिनेशन लगाने तो सबसे पहले टेटनेस टेटनेस का वैक्सिनेशन आपको प्रेगनेंसी में लगता है वह किसले कि आपको इंफेक्शन से बचाने के लिए यह लग लगती है अगर मानलो आपकी ये फर्स प्रेगनेंसी इससे पहले आपको टेटनिस का इंजिक्शन कभी नहीं लगा तो आपको इसके दो डोजिस दिये जाएंगे एक आपको मतलब लगेगा थर्ड से फॉर्थ मन्त यानि की सेकंड ट्राइमिस्टर के राउंड आप मानलो फ इसकंड बाउंड दोजिस लगेगा और अगर को इसके इंजिक्शन लगेगा और‡ आपको इसफ़्ड की यानजिक्शन को करने दो तो अगर थे प्रीडम प्रेग्नेंसी में रेठे हान दान लिए अखकने नहीं लह इन तक अला नथ तो यह बहुत जरूरी होता है, यह आपको infection से बचाता है, कोई घाव अगर आपको pregnancy में हो जाता है, तो उसमें जो infection का डर है, अगर आप यह injection लगा लेते हो, तो आप बिल्कुल safe रहता है, आपका बच्चा भी safe रहता है, इवन यह बच्चे की भी protection करता है, क्योंकि इसमें जो antibodies जाती है, वो हमारी body में injection की through दी जाती है, जिसके वज़े से आप किसी भी infection से बच जाते हैं, तो tetanus बहुत जरूरी है, अब जो next injection है, वो है flu vaccination, अब जैसा कि आपको पता pregnancy में immunity लो होने की वज़े से, आप जल्दी से कोई भी चीज केश करते हो, लाइक, flu हो गया, cold ह हो गया, fever हो गया, ठंडी आपको जल्दी से लगती है pregnancy में, तो हम बोलते हैं कि आपको pregnancy में ठंडी से भी बचना है, तो आपको बहुत चांसी से infection catch करने के, अगर आप ये flu vaccination लगा देते हैं, तो आप flu से भी बच जाओगे, cold से बच जाओगे, या कोई virus हमारे atmosphere में रहता है तो उससे भी आप बच जाओगे, तो flu vaccination कराना बहुत जरूरी होता है, इसको आप मतलब second trimester में लगवा सकते हैं, या third trimester में भी लगवा सकते हैं, और खासकर अगर आपकी pregnancy का जो time है, वो अक्टूबर से मार्च के बीच में, तो आपको इसको लेना बहुत जरूरी होता है इस time पे flu के chances बहुत जादा होते हैं, तो tightness and flu vaccination है बहुत important रहता है pregnancy में, इसके लावा जो वो होता है, hepatitis B, hepatitis B आपके लिए compulsory नहीं है, जिनको ये बिमारी हो गई है, pregnancy में, hepatitis B यान के liver में inflammation, तो उनको hepatitis B लगता है, बाकी आपको लगाने की ज़रूरत नहीं रहती है, य इस अब injection प्रेगनेंसी से पहले लगते हैं, या किसी को pneumonia अगर हो जाता है, तो इसके लिए pneumonia वाली vaccination लगते है, बड़ जो जनरल प्रेगनेंसी आपके स्मूज चल रही है, कोई दिक्कत नहीं, कोई medical condition नहीं है, तो आपको tightness and flu vaccination बस इनका ही लगाना ज़रूरी है, tightness की two doses of flu vaccination बस एक बार लगता है, तो ये तीन vaccination आपको लगेंगे पूरी प्रेगनेंसी में, और बाकी जो भी मैंना बताये थे, रुबेला, MMR हो गया, चिकन पॉक्स हो गए, ये आपको प्रेगनेंसी से पहले लगाना है, रुबेला जो है, मिस्केरे से रोगता है, रुबेला की बट प्रेगनेंसी से पहले लगता है, बट प्रेगनेंसी के दौरान हो सके, इन इंजेक्शन को बिल्कुल भी न लगा, सिर्क ये तीन इंजेक्शन आप लगवा सकते है, और vaccination बहुत इंपोर्ट नो तो ए प्रेगनेंसी में, आपको इंफेक्शन से बचाने के लिए, आप सेफ हो जाते हो इंफ्रिक्शन से तो आपको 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 इंफ्रमिशन पसंद आई होगी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब मैं चनल थैंक यू सो मज गाइस